दोस्तों, अब भारत धीरे धीरे डिजिटल हो रहा है और इस डिजिटल दुनिया के अंदर बैंकिंग सेक्टर भला क्यों पीछे रहे। आज हम बैंक से रिलेटेड बहुत सारे काम घर बैठे ही कर सकते हैं। अब वो दिन नहीं रहे जब लोगों को छोटे-छोटे काम कराने के लिए बैंकों की लंबी-लंबी लाइन में लगना पड़ता था। कुछ सर्विसेज जैसे NEFT, RTGS, IMPS, ये सर्विसेज आप अपने मोबाइल से भी घर बैठे कर सकते हैं। इन मॉडर्न बैंकिंग सॉल्यूशंस ने पेमेंट सिस्टम को बहुत ही सिंप्लीफाई कर दिया है। हम आज इनकी जितनी भी प्रशंसा करें कम है, क्योंकि ये हमें ट्रांजैक्शन को जल्द, आसान और सेफ ढंग से करने में सहायता करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम नीरज और एक बार फिर से स्वागत है आपका अपने YouTube channel Watch and Grow पर। आप लोगों में से बहुत से ऐसे लोग होंगे जो ऑलरेडी इन सर्विसेज का इस्तेमाल कर रहे होंगे, लेकिन क्या आप लोगों को इन सर्विसेज के बीच के अंतर की पूरी जानकारी है? यदि नहीं तो इस वीडियो के माध्यम से हम आपको इसकी पूरी जानकारी देने की कोशिश करेंगे कि RTGS kya hota hai, IMPS kya hota hai, NEFT kya hota hai और इनके बीच का अंतर क्या है। तो चलिए ज़्यादा देर न करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। कुछ समय पहले हमें बैंक में पैसे भेजने के लिए बैंक जाना पड़ता था और पैसे ट्रांसफ़र करने में बहुत समय भी लगता था, लेकिन आज के डिजिटल युग के अंदर पैसे ट्रांसफ़र करना बहुत ही आसान हो गया है। आज हमारे पास में पैसे ट्रांसफ़र करने के लिए बहुत सारी सुविधाएं उपलब्ध हैं, जैसे RTGS, NEFT और IMPS। तो चलिए वन बाय वन हम लोग समझने की कोशिश करेंगे कि ये क्या-क्या सुविधाएं हैं। सबसे पहले बात करते हैं RTGS की। RTGS क्या है? RTGS का फुल फॉर्म है real time gross settlement system. RTGS एक पेमेंट गेटवे है, या आप इसे पेमेंट मेथड भी बोल सकते हैं, जिसकी मदद से आप एक बैंक से पैसा दूसरे बैंक में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। RTGS की मदद से आप रियल टाइम में पैसे को ट्रांसफ़र कर सकते हैं। RTGS की शुरुआत मार्च 2004 में की गई थी। जब RTGS की शुरुआत हुई थी तब आप इससे पैसे सिर्फ हफ्ते में 5 ही दिन ही ट्रांसफ़र कर सकते थे और शनिवार और रविवार को आप RTGS का उपयोग नहीं कर सकते थे। लेकिन आरबीआई ने RTGS को दिसंबर 2020 से 24/7 उपलब्ध करा दिया है। अब बात करते हैं कि RTGS में कितना समय लगता है। RTGS की फुल फॉर्म है real time gross settlement system. जैसा कि आप इसकी फुल फॉर्म को देख के समझ ही गए होंगे कि आप RTGS की मदद से रियल टाइम में पैसे को ट्रांसफ़र कर सकते हैं। आप जब भी RTGS से पैसे ट्रांसफ़र करते हैं तो वो तुरंत ही दूसरे बैंक अकाउंट में चला जाता है। RTGS से पैसे ट्रांसफ़र करने में टाइम नहीं लगता, बल्कि ये रियल टाइम में होता है, जिससे पैसे तुरंत ट्रांसफ़र हो जाते हैं। अगर हम बात करें कि RTGS कितने माध्यम से किया जा सकता है? तो यहाँ पर हम RTGS को ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों माध्यम से ही कर सकते हैं। ऑनलाइन में अगर आपके पास इंटरनेट की सुविधा उपलब्ध है तो आप घर बैठे ऑनलाइन ही मोबाइल बैंकिंग या नेट बैंकिंग के माध्यम से किसी भी RTGS इनेबल्ड बैंक में पैसे का ट्रांसफ़र कर सकते हैं। नेट बैंकिंग या मोबाइल बैंकिंग से RTGS द्वारा पैसे भेजने के लिए आपको जिसे पैसे भेजने हैं उसे बेनिफिशरी के रूप में जोड़ना होता है। इसके लिए आपको बेनिफिशरी का अकाउंट नंबर, उसके बैंक का नाम, उसकी ब्रांच और आईएफएससी कोड भरकर बेनिफिशरी को जोड़ना होता है। उसके बाद आप जब भी पैसे ट्रांसफ़र करना चाहें अपने नेट बैंकिंग के माध्यम से पहले से जुड़े हुए लाभार्थी को चुनकर उसे पैसे भेज सकते हैं। अब बात करते हैं ऑफलाइन माध्यम की। इस माध्यम से आप अपने बैंक में जाकर RTGS कर किसी भी RTGS इनेबल्ड बैंक में पैसे ट्रांसफ़र करवा सकते हैं। ग्राहक जिसे पैसा भेजना है उसका नाम, उसके बैंक का नाम, उसकी ब्रांच का नाम, उसका आईएफएससी कोड, उसका अकाउंट नंबर, ये सभी विवरण आपको बैंक को उपलब्ध कराने होते हैं और भेजे जाने की राशि भी आपको साथ में बतानी होती है। साथ ही ग्राहक अपनी बैंक शाखा को अपने खाते को डेबिट करने और राशि भेजने के लिए अधिकृत भी करता है। दोस्तों, बात करते हैं कि RTGS के माध्यम से आप कितना पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो RTGS की मदद से आपको मिनिमम दो लाख रुपए ट्रांसफ़र करने होते हैं। दो लाख रुपए से कम का RTGS आप नहीं कर सकते। ऑनलाइन ट्रांजैक्शन के लिए कुछ बैंक्स मैक्सिमम 25 लाख रुपए की लिमिट देते हैं और अगर आप बैंक में जाकर RTGS करवाते हैं तो RTGS की मैक्सिमम लिमिट नहीं होती है। RTGS बड़े अमाउंट को ट्रांसफ़र करने का आसान और सबसे तेज़ तरीका माना जाता है। RTGS से पैसे भेजना एक सुरक्षित तरीका भी है। जब आप पहले ऑनलाइन RTGS से पैसे भेजते थे तब आपको कुछ चार्ज देना पड़ता था, लेकिन अब ये सेवा बिल्कुल फ्री है। लेकिन अगर आप ऑफलाइन माध्यम से RTGS कराते हैं, मतलब अपने बैंक में जाकर बैंक की सर्विस लेते हैं और उनसे आप RTGS की रिक्वेस्ट करते हैं, तो हो सकता है कुछ बैंक RTGS का Charges आपसे लें। ये पेमेंट मेथड पूरे वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा इस्तेमाल की जाती है। दोस्तों, 1985 में इस मेथड से केवल तीन देशों के केंद्रीय बैंक पेमेंट का भुगतान करते थे, पर आज की डेट में 100 से ज़्यादा देशों के केंद्रीय बैंक इस पेमेंट सिस्टम का इस्तेमाल करते हैं। अब बात करते हैं neft क्या है। neft की फुल फॉर्म है नेशनल इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफ़र।
भारत के सबसे प्रमुख इलेक्ट्रॉनिक ट्रांसफ़र में से एक है ये। इसे नवंबर 2005 में शुरू किया गया था। NEFT भी एक पेमेंट गेटवे है, या आप इसे एक पेमेंट मेथड भी बोल सकते हैं, जिसकी मदद से आप एक बैंक से पैसा दूसरे बैंक में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। इस मेथड से पेमेंट तुरंत ही बेनिफिशरी के अकाउंट में डिपॉजिट नहीं हो सकती है, बल्कि इसे भेजने के लिए प्रति घंटे के हिसाब से टाइम स्लॉट बटे हुए हैं, जिनमें ही पेमेंट भेजी जा सकती है। ये सुविधा बैंकों की तीस हजार से ज़्यादा ब्रांचेस में इस वक्त उपलब्ध है। जब NEFT की शुरुआत हुई थी तब आप इससे पैसे सिर्फ हफ्ते में छः दिन ही ट्रांसफ़र कर पाते थे और रविवार या हॉलीडेज वाले दिन आप NEFT का उपयोग नहीं कर पाते थे। अगर आपने शाम को शनिवार को कोई ट्रांजैक्शन की होती थी तो वो मंडे मॉर्निंग आपके अकाउंट में रिफ्लेक्ट करती थी। लेकिन आरबीआई ने दिसंबर 2019 से NEFT को भी दिन रात एवं सप्ताह के प्रत्येक दिन, मतलब 24/7 उपलब्ध सेवा के रूप में प्रारंभ कर दिया है। NEFT भी दोनों माध्यम से किया जा सकता है, मतलब ऑनलाइन भी कर सकते हैं और ऑफलाइन भी कर सकते हैं। अगर आपके पास इंटरनेट की सुविधा उपलब्ध है तो आप घर बैठे ऑनलाइन ही मोबाइल बैंकिंग या नेट बैंकिंग के माध्यम से किसी भी बैंक में पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हैं। इसके लिए आपके पास में नेट बैंकिंग या मोबाइल बैंकिंग की सुविधा होनी चाहिए। NEFT के द्वारा पैसे भेजने के लिए आपको जिसे पैसे भेजने हैं उसे बेनिफिशरी के रूप में जोड़ना होता है और एक बार बेनिफिशरी के रूप में जोड़ने के बाद आप जब भी पैसे ट्रांसफ़र करना चाहें आप नेट बैंकिंग के माध्यम से उस चुने हुए बेनिफिशरी को फंड ट्रांसफ़र कर सकते हैं। आप ऑफलाइन माध्यम से भी, मतलब बैंक में जाकर भी NEFT की सुविधा का फ़ायदा उठा सकते हैं। इसके लिए आप अपने बैंक में जाकर NEFT कर किसी भी दूसरे बैंक में पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। ग्राहक जिसे पैसे भेजना है उसका नाम, उसका बैंक का नाम, ब्रांच का नाम, आईएफएससी कोड, खाते का प्रकार क्या है और खाते की संख्या का विवरण अपने बैंक को उपलब्ध कराना होता है और भेजे जाने वाली राशि भी आपको बतानी होती है, जिसके माध्यम से आपका बैंक दिए हुए खाते में फंड ट्रांसफ़र कर देते हैं। साथ ही ग्राहक अपनी बैंक शाखा को अपने खाते को डेबिट करने और राशि भेजने के लिए ऑथराइज भी करता है। अगर बात करें कि NEFT के द्वारा अधिकतम कितना पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हैं, तो इसमें फंड ट्रांसफ़र के लिए RTGS की तरह दो लाख रुपए की न्यूनतम लिमिट नहीं है। आप चाहो तो एक रुपये का भी NEFT कर सकते हो। इसमें कोई न्यूनतम और कोई अधिकतम सीमा नहीं होती है। जब आप पहले ऑनलाइन NEFT से पैसे भेजते थे तब आपको कुछ चार्ज भी देना पड़ता था, लेकिन अब ये सुविधा बिल्कुल फ्री है।
ऑफलाइन माध्यम में अगर आप जाते हो, मतलब अपने बैंक में जाकर आप NEFT करवाना चाहते हो, तो हो सकता है आपको अपने बैंक को कुछ मिनिमम चार्ज देना पड़े। वो भी डिपेंड करता है बैंक टू बैंक कि क्या चार्ज होगा। अब अगर बात करें IMPS क्या होता है, IMPS की फुल फॉर्म है इमीडिएट पेमेंट सर्विस। इसे हम inter bank mobile payment service भी कहते हैं। फंड ट्रांसफर करने के लिए ये अभी की सबसे ज़्यादा पॉपुलर और फास्टेस्ट मेथड है। मोस्टली बैंक्स में इसलिए IMPS का ही ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। IMPS निरंतर 24/7 फंक्शन करता है, जिससे आप फंड ट्रांसफ़र दिन के किसी भी वक्त कर सकते हैं। NEFT की तरह ही आप IMPS में भी लो वैल्यू फंड को ट्रांसफ़र कर सकते हैं। इसमें आप इमीडिएटली फंड को सेटल कर सकते हैं, जो कि NEFT में इमीडिएटली नहीं होता है, और यही चीज़ इसको यूनिक बनाती है। एक नज़र में देखा जाए तो IMPS NEFT और RTGS का कंबाइंड वर्जन की तरह काम करती है, जहां की सेंडर को फंड की साइज और सर्विस अवेलेबिलिटी की चिंता नहीं करनी होती है और इसके साथ ही आपका फंड बहुत ही जल्द ट्रांसफर हो जाता है। IMPS की फैसिलिटी केवल इंटरनेट और ऑनलाइन बैंकिंग सर्विस में ही प्रदान की जाती है। IMPS को ऑफलाइन मतलब बैंक में जाकर नहीं किया जा सकता है। IMPS ट्रांजैक्शन करने के लिए आपके पास कुछ जरूरी विवरण होना चाहिए। IMPS के माध्यम से भुगतान करने या फंड ट्रांसफ़र करने के लिए आपके पास बेनिफिशियरी के बारे में कोई एक जानकारी होनी चाहिए, जैसे बेनिफिशियरी का मोबाइल नंबर और मोबाइल मनी आइडेंटिफायर, बेनिफिशियरी का अकाउंट नंबर और साथ में IFSC कोड, या फिर बेनिफिशियरी का आधार नंबर। इन तीनों में से किसी भी एक मेथड से आप IMPS कर सकते हैं। IMPS की अगर टाइमिंग की बात करें तो IMPS क्योंकि ऑनलाइन है इसीलिए ये 24/7 अवेलेबल है। दोस्तों बात करते हैं IMPS की ट्रांजैक्शन लिमिट क्या है। आमतौर पर IMPS ट्रांसफ़र के लिए ट्रांजैक्शन की लिमिट 2 लाख रुपए है। हालांकि बैंक IMPS लेन देन के लिए अपनी स्वयं की ऊपरी सीमा निर्धारित कर सकते हैं। तो लेन देन शुरू करने से पहले अपने बैंक से इसकी एक बार कंफर्मेशन जरूर कर लें। जहां तक बात है Charges की, तो IMPS की सर्विस फ्री नहीं है। इसके लिए आपको अपने बैंक को कुछ चार्ज देना पड़ता है। साथ ही इसके अलावा जीएसटी 18% भी उस चार्ज पर एप्लीकेबल होता है। दोस्तों इस प्रकार हमने समझने की कोशिश करी कि IMPS, NEFT और RTGS क्या है। अब हम इन सबको इकट्ठा करके एक टेबल के माध्यम से समझते हैं इनके अंदर डिफरेंस क्या है। तो सबसे पहले देखते हैं इनके मोड ऑनलाइन और ऑफलाइन। NEFT हमारा ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों में अवेलेबल है।
RTGS भी हमारे पास ऑफलाइन ऑनलाइन दोनों में अवेलेबल है, बट IMPS हमारे पास सिर्फ ऑनलाइन में अवेलेबल है। अगर हम बात करें कि इनकी मिनिमम ट्रांसफ़र वैल्यू क्या है, तो NEFT में एक रुपये से भी आप ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। RTGS के लिए कम से कम दो लाख रुपए की ट्रांजैक्शन करनी पड़ेगी और IMPS में भी एक रुपये की ट्रांजैक्शन आप कर सकते हैं। अगर मैक्सिमम की बात करें तो NEFT की कोई मैक्सिमम लिमिट नहीं है। वहां पर RTGS की अगर हम ऑनलाइन जाते हैं RTGS के लिए तो अलग-अलग बैंक की अलग-अलग लिमिट है जो कि 25 लाख रुपए तक हो सकती है, लेकिन ऑफलाइन में इसकी भी कोई लिमिट नहीं है। वहीं अगर IMPS देखें तो इसकी लिमिट दो लाख रुपए है, आप दो लाख रुपए से ज़्यादा का IMPS नहीं कर सकते हैं। अब बात करते हैं टाइप ऑफ सेटलमेंट की, तो NEFT में बैचेस वाइज सेटलमेंट होती है, RTGS और IMPS में वन ऑन वन सेटलमेंट होती है। अगर हम स्पीड की बात करें सेटलमेंट की, तो NEFT के अंदर कभी-कभी दो घंटे, जो कि उसका कट ऑफ टाइमिंग होती है बैचेस की, उस पर निर्भर करता है, तो मैक्सिमम दो घंटे तक ट्रांजैक्शन होने में लग सकते हैं, जबकि RTGS और IMPS में ये इमीडिएटली रिफ्लेक्ट करता है। सर्विस अवेलेबिलिटी, यहाँ पर NEFT ऑनलाइन में 24/7 अवेलेबल है और ऑफलाइन में बैंकिंग आवर्स के अंदर आप अपना काम करा सकते हैं। दूसरा, RTGS में भी ये 24 आवर अवेलेबल है और ऑफलाइन में आप बैंकिंग आवर में इसकी फैसिलिटी का लाभ ले सकते हैं, जबकि IMPS के अंदर ये ऑनलाइन 24/7 अवेलेबल है और ऑफलाइन का इसका ऑप्शन ही नहीं है। अगर बात करें इसकी फीस की, तो NEFT में ऑनलाइन फ्री है और ऑफलाइन में बैंक टू बैंक इसके कुछ चार्जेस हो सकते हैं। RTGS भी सेम ऑनलाइन फ्री है और ऑफलाइन में बैंक टू बैंक कुछ चार्जेस हो सकते हैं, जबकि IMPS फ्री सेवा नहीं है, आपको ऑनलाइन मोड में भी कुछ चार्जेस पे करने पड़ सकते हैं। तो दोस्तों, इस प्रकार हमने समझने की कोशिश करी कि NEFT, RTGS और IMPS में क्या अंतर है। अगर आपको हमारा ये प्रयास अच्छा लगा हो तो दोस्तों वीडियो को लाइक करें, अपने ग्रुप में शेयर करें। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब किया हुआ है तो दिल से थैंक यू है, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो दोस्तों जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो आपसे मिलते हैं फिर किसी नई वीडियो में, फिर किसी नए टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए धन्यवाद।